मेरा नाम अमित कुमार और मैं एक अनाइन ब्रीडर हूँ जैसे आप सब लोग जानते ही हैं मैं बेल्जिन मेलनुआ ब्रीड करता हूँ मैं काफी दिन से एक टॉपिक के बारे में सोच रहा था काफी टाइम से और मैंने सोच था इस टॉपिक के रिगार्डिंग मैं आप लोगों से बात करूं आज जो बेल्जिन मेलनुआ हैं उस ब्रीड के लिए मैंने काफी काफी सालों से जैसे उस ब्रीड पर मैं काम कर रहा ह अभी मेरे को भी काफी टाइम से कॉल्स आते हैं कुछ इस तरह के ब्रीड को लेके कि color को लेके कि हमें यह color का कुता चाहिए कुछ color तो ऐसे मांगते हैं जो मैंने भी कभी नहीं सुने उस color पर मैं भी आपको आगे बताऊंगा सबसे पहले मैं अपने सभी जो Belgian Malinois जो लोग रखना चाहते हैं या जो लोग रख रहे हैं या जो लोग इस ब्रीड में कुछ करना चाहते हैं जाए वो ब्रीड आगे इनको ब्रीडिंग करना चाहते हैं या फिर ने ब्रीड नोच को अपने घर में आप बेलजियन मेलनुआ अपने घर में लाना चाहते हैं या किसी भी तरह से उसे जुड़े हुए हैं इस ब्रीट से तो इस वीडियो के एक वार आप पूरा जरूर देखें प्लीज यह आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों के एक अची इंफरमेशन सायद मेर तरफ से मिले जितना मुझे नॉलिज है उसके लिए मैं आप लोगों को जो बेस्ट है वो देना चाहूंगा मैंने कुछ ताइम से देखा है कि लोग ना कलर पे बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं जैसे मेरे पास कॉल्स आते हैं कि हमें ड्यूरोन कलर का मैलनुआ चाहिए या पर हमें भृू कलर का मैलनुआ चाहिए या ब्लैट कलर का मैलनुआ चाहिए अब ब्लू कलर मैं यह थो मैंने शुने ही नहीं पहली बश The सरच किया क्या एसा कुछ है या जो भी चीजर और तो इस तरह के डॉग सबसे पहले तो हमें जो वो प्रीड क्या है किसलिए हम ले रहे हैं क्या हमेशा सेकनड रूप्छन रहता है कि अगर हमें लेना की चैलो ठीक है अची यह ब्रीड को लेक है या या कोई और कलर तो चलो ठीक है जैसे मैंने FCI Pedigree के Black Melanua पहले कभी देखे नहीं थे, अभी जैसे मैं भी ब्रीड कर रहा हूँ या लाया हूँ तो मैं भी KNPV Bloodline के Melanua मेरे पास हैं जो ब्लैक है वर्ट ड्यूरोन और ये और सारे कलर मैंने कभी देखे नहीं है इस तरह के कलर लोग पूछते हैं जो मैं मुझे इतने साल ब्रीडिंग करने के बाद मुझे नहीं पता तो मैं उन लोगों से बोलना चाहूंगा कि आप इस तरह के डॉग से ना कोई ड्राइव है ना कोई वर्किंग है ना कोई किसी तीचीज का मतलब जो एक मैलनवा के अंदर करेक्टर्स होने चाहिए वो उसके अंदर ही नहीं तो आप ऐसा डॉग क्यों लेके आते हैं हम गर में और ये डॉग अगर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं बहुत जादा इ लिए यह बड़ा डाग कलर का है बड़ा सुन्दर लगता है दिखने में अब यह तो गाडिंग भी नहीं करता है ची नॉर्मल कुता है ना कोई ड्राइव है ना कोई एनरजी किसी चीज की बस ठीक है खार लिया और गूम लिया अगर हमें कलर ही खरीदना है तो फिर हम कु लिए वाले डॉग हैं तो ब्रीडर चे पहले ही मदर और फादर के जो पेपर वर्क हैं उनके फोटो जरूर मंगा लें क्योंकि आप देखो कि अभी आजकल देख रहे हैं कि मोस्टली जितनी भी ब्रीडिंग इंडिया में हो रही है बहुत जादा उस पर इसा नहीं कि सभ आएंगैं से आपको ब्राइंग होगी हैं में कि वह मिलानु आपने घर में पर बार ना चाहते हैं तो कलर को के जो फालंने फिर्प सिम्स मैंनमार से लोग ला रहे हैं चाइना के मीट मार्केट तक से इंडिया में कितने ब्रोकर ऐसे हैं जो चाइना के मीट मार्केट से कुटे उठा के लाते हैं पता नहीं कहां कहां से लेके आते हैं क्या उनके रूड हैं जिस रास्तों से बू लेके आते हैं मैंनमार तक से मैं द या अच्छे डॉग बाहर से ला रहे हैं जैसे डश शेफर्ड कुछ आए हैं या फिर कुछ मैलनुआ भी बड़े अच्छे आए हैं तो बड़ी अच्छी ब्लड लाइनों के डॉग लाए हैं तो आप अपने ऐसा नहीं है कि जो वो डूरोन और और वो जो डॉग आपका खर होता है घर में पता नहीं उसके अंदर क्या है क्या जैनेटिक फॉल्स है क्या प्रॉब्लम है तो जो जैनेटिक फॉल्ट होंगे वह कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम ही देंगे कोई किसी तरह का कोई फाइदा नहीं देंगे तो इसलिए मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट और उदर पर न ही आपको देते हैं कहते हैं यहां से नहीं कुछ श्लोगों को एंडिया में बर्बाद कर लोग आ不會 ओश्या नहीं茶 इस वाज को part ना लगे जो मैंने बोला है बट ये एक फैक्ट है आप ब्रीड को खराब ना करें अच्छी ब्रीड रखें अच्छे कुते रखें जो हमारे यहाँ पर इंडिया में आने वाले टाइम में भी बहुत अच्छा रहे या किसी को हम डॉग दे रहें तो ऐसा ना हो कि किसी के पा